साथियों, Meen लग्न की किसी भी जन्म पत्रिका में यदि इस पंचम भाव में गुरुदेव विराजमान होते हैं तो ऐसे जातक की जो पहली संतान है वो पहली संतान इनके खानदान में सबसे ज्यादा तरक्की करने वाला व्यक्ति बनता है, कुल दीपक योग का निर्माण करता है और अपने पिता के लिए परम भाग्योदय कारक होता है। यदि यहां पर स्वयं चंद्रदेव विराजमान हो जाएं तब भी ये जो पहली संतान इनके लिए है वो आकस्मिक धन लाभ अवश्य लेकर के आती है। इसके अतिरिक्त यदि मंगल देव स्वयं यहां पर विराजमान हो जाएं तो फिर तो कहना ही क्या, एक त्रिकोण के अधिपति इस संतान भाव में आकर के इनके भाग्योदय को खोलने का कार्य करते हैं, इनके गोल्डन पीरियड को लाने का कार्य करता है, इनको अच्छे दिन दिखाने का कार्य ये पहली संतान अवश्य करती है। साथियों, किसी भी व्यक्ति के विवाह में यदि डीले हो रहा है, देरी हो रही है, कोई भी कोशिश काम नहीं आ रही, इतने वर्षों का जो अनुभव है वो हमें ये बतलाता है कि ये जो समीकरण है, और आप स्वयं इसका परीक्षण कर सकते हैं अपनी जन्म पत्रिका में, अपने किसी की जन्म पत्रिका में, यदि शनि, राहु, केतु, मंगल यदि लग्न में विराजमान है, इनमें से कोई एक या अधिक ग्रह इस सप्तम भाव में जो कि विवाह का भाव होता है, शनि, राहु, केतु, मंगल, इनमें से कोई एक अधिक विराजमान है, या मंगल ट्वेल्थ हाउस में, फोर्थ हाउस में यहां से बैठ करके दृष्टिपात कर रहा है, या शनिदेव की बात करें तो यहां पंचम भाव में विराजमान होकर के या दशम भाव में विराजमान होकर के इस सप्तम भाव को देखने का कार्य कर रहे हैं। ये पुख्ता कारण है, कोई कारण नहीं, और सारा निचोड़ इस बात पर राजी अवश्य हो जाता है कि ये विवाह में डिले होता है। अब करना क्या रहा, बहुत कम ऐसे अवसर होते हैं जब इन कारणों पर कोई हम अनुष्ठान के रूप में कार्य कर सकें ताकि विवाह संपन्न हो जाए। तो ऐसा ही एक अवसर आ रहा है 6 जून 2024 को, वट सावित्री का ये दिवस है। इन कारणों से या किसी भी अन्य कारणों से यदि विवाह आपका नहीं हो पा रहा है तो आपको इस अनुष्ठान में जरूर भाग लेना चाहिए, क्योंकि यह अनुष्ठान गारंटी है आपका विवाह संपन्न होने की। तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत।
साथियों, इन दिनों चर्चा जो चल रही है वो चल रही है संतान योग पर, और संतान से संबंधित दो बातें हम कर रहे हैं। पहली बात कि कब भाग्योदय कारक और शीघ्र संतान प्राप्त हो जाती है, ऐसे कौन से योग होते हैं, और दूसरा कब संतान में बहुत ज्यादा डीले हो जाता है या कई बार वो निसंतानता योग का निर्माण हो जाता है। तो दोनों ही पक्षों पर चर्चा करेंगे और आज इस श्रृंखला का ये अंतिम एपिसोड है क्योंकि मीन लग्न का आज यहां पर नंबर आ गया है। यदि अभी तक आपने अपने लग्न से संबंधित एपिसोड नहीं देखा है साथियों, तो यहाँ आई बटन में हमने लिंक उसका प्रोवाइड करा है, जाकर के आप देखें, समझें, जानें और क्या उसका उपाय किया जा सकता है वो भी आप जरूर करें। तो सबसे पहले पॉजिटिव बातें करेंगे कि कब भाग्योदय कारक और शीघ्र संतान प्राप्त हो जाती है। इससे पहले मीन लग्न की तीन सबसे बड़ी विशेषताएं होती है। एक तो मीन लग्न का जो व्यक्ति है बहुत ही मिलनसार होता है, किसी से भी बहुत जल्दी एडजस्ट हो जाता है, किसी से भी बहुत जल्दी वो मिलने जुलने लगता है, उससे दोस्ती कर लेता है, उसके दिल में अपने लिए वो जगह बैठा लेता है। आमतौर पर इनका जन्म किसी ऐसे परिवार में होता है जहां पर बेसिक मूलभूत संसाधनों की किसी प्रकार की कोई कमी नहीं होती। वैसे तो बहुत ज्यादा यहां पर दुख परेशानी नहीं होती है, लेकिन इनके जीवन में जो भी परेशानी आती है वो अचानक से आती है। आकस्मिकता का इनके जीवन में बहुत बड़ा रोल होता है। साथियों, सबसे पहले बात करेंगे परम योग कारक ग्रह स्वयं लग्नेश गुरुदेव की। यदि गुरुदेव स्वयं इस पंचम भाव में विराजमान है या फिर लग्न में विराजमान है या फिर इस एकादश भाव में विराजमान है या फिर यहां नवम भाव में विराजमान है, इन तीनों स्थानों से वो पंचम भाव को देखने का कार्य कर रहे हैं। साथियों, ऐसी जो संतान होती है इस जातक के, यदि इन चारों में से कोई भी परिस्थितियां बन रही है तो बहुत ही भाग्योदय कारक संतान होती है। खास तौर पर पिता के लिए वो बहुत भाग्योदय कारक होती है। यदि ऐसा जो पिता है उसके पास में नौकरी नहीं है तो प्रथम संतान के बाद में उसको बहुत अच्छी नौकरी लग जाती है। व्यापार यदि पहले ठीक ठाक नहीं चल रहा है फिर सरपट दौड़ने लगता है। कुल मिलाकर के ये बहुत ही सर्वश्रेष्ठ स्थितियों में से एक स्थिति कही जाती है। साथियों, दूसरी जो स्थिति है वो स्वयं चंद्रदेव जो कि पंचमेश है, संतान के कारक हैं, यदि चंद्रदेव यहां पर स्वग्रही होकर के विराजमान हो जाएं या फिर वो इस स्थान पर बैठ करके इस पंचम भाव को देखने का कार्य करते हैं, इन दोनों ही परिस्थितियों में इनको भी एक भाग्योदय कारक संतान शीघ्र ही मिल जाती है। आकस्मिक धन लाभ इनको मिलता ही रहता है। यदि ये शेयर मार्केट में कार्यरत हैं तो पहली संतान के बाद में इनको बहुत अच्छा लाभ उस बाजार से भी जरूर मिल जाता है।
साथियों, तीसरी स्थिति मंगल देव से संबंधित है, जो कि एक योग कारक ग्रह है इस जन्म पत्रिका में। यदि मंगल देव यहाँ पर विराजमान है, हालांकि वो नीच राशि के हो गए, लेकिन फिर भी वो यहाँ पर लाभ आपको जरूर देंगे। यहाँ वो स्वग्रही हो गए, यहाँ वो उच्च राशि के हो गए और यहाँ वो केंद्र में विराजमान हो गए। इन तीनों स्थानों से वो पंचम भाव को देखने का कार्य कर रहे हैं। साथियों, इन चारों ही परिस्थितियों में जो पहली संतान होती है वो इनके लिए भाग्योदय कारक होती है, शीघ्र ही संतान इनके जरूर हो जाती है और साथ ही वो अपने खानदान में सबसे तरक्की ज्यादा करने वाली संतान होती है। इनके परिवार का, इनके शहर का, इनके गांव का नाम वो दूर दूर तक रोशन करने का कार्य जरूर कर देती है। साथियों, इसके अतिरिक्त यदि बुध की भी थोड़ी बहुत अच्छी स्थिति यदि है, हालांकि बुध को किसी शुभ ग्रह का अनुग्रह यहां पर जरूर चाहिए। यदि बुध यहां पर विराजमान है या इस स्थान पर विराजमान होकर के और सप्तम पूर्ण दृष्टि से पंचम भाव को देखने का कार्य कर रहा है, तो ऐसी जो पहली संतान है, ये जातक इस संतान के होने के बाद में अपनी पहली गाड़ी खरीदता है, अपना पहला घर खरीदता है, अपना पहला बिजनेस शुरू करता है, अपना पहला बड़ा निवेश वो करता है। तो ये सारी पॉजिटिव स्थितियां हैं। अब सिक्के का दूसरा पहलू भी जान लेते हैं और कब ऐसी स्थितियां लागू होती है जीवन में कि संतान या तो होती नहीं, होती भी है तो बहुत डीले होती है, और होती भी है तो एक नालायक संतान के रूप में वो पैदा जरूर हो जाती है। साथियों, यदि इस जन्म पत्रिका में शुक्रदेव यहां पर विराजमान हो जाएं या फिर इस स्थान पर विराजमान होकर के पंचम भाव को देखने का कार्य वो करते हैं, ऐसा जो व्यक्ति है इस संतान को प्राप्त करके कभी भी राजी नहीं होता, क्योंकि ये संतान कुल घाती साबित होती है। व्यक्ति को जरूर ये लगता है कि ये संतान अगर ऐसी ही होनी थी तो इससे अच्छा था ईश्वर मुझे निसंतान ही रख देता। साथियों, यहां पर जो दूसरी स्थिति है वो सूर्यदेव से संबंधित है। यदि सूर्यदेव यहां पर विराजमान हो जाएं तो ये संतान में डीले तो करता ही है, और ऐसी जो संतान यदि मान लीजिए हो भी जाती है तो इसके बाद में परेशानियों का अंबार इस व्यक्ति के साथ में लग जाता है। उसको बार-बार अपमानजनक स्थितियों का सामना करना पड़ता है। ऋण यदि वो ले लेता है तो वो उस ऋण को चुका नहीं पाता। शत्रु उस पर हावी जरूरत से ज्यादा हो जाते हैं। किसी न किसी लाइलाज बीमारी से वो ग्रसित हो जाता है। किसी न किसी प्रकार का नशा वो करने लगता है। छोटी बड़ी जेल यात्रा का योग उसके बन जाता है। तो ये सारी परेशानियां उसको प्रथम संतान के बाद में मिलती है। और सूर्य यदि यहां पर भी विराजमान है और यहां से बैठ करके वो सप्तम भाव, सप्तम दृष्टि से बल्कि कहें वो देख रहा है, तब भी ये सारी परिस्थितियां लागू यहां पर जरूर जरूर और जरूर हो जाती हैं।
साथियों, बात एक और ग्रह की करेंगे और वो है शनिदेव। यदि शनिदेव स्वयं यहां पर विराजमान हो जाएं, या इस तृतीय भाव में विराजमान हो जाएं, या इस एकादश भाव में विराजमान हो जाएं, या फिर इस अष्टम भाव में विराजमान हो जाएं, इन तीनों ही स्थानों से वो इस पंचम भाव को देख रहे हैं। और शनिदेव की यदि ये स्थितियां Meen लग्न में है तो ये बिल्कुल ठीक स्थिति नहीं कही जाएगी। अव्वल तो ये संतान होने ही नहीं देंगे, खासतौर पर यदि शनि की दशा अंतर्दशा इनको चल रही है। और शनि यदि किसी कारण से संतान हो भी जाता है, क्योंकि जो जीवन साथी है उसकी भी कुंडली हमें देखनी होती है, तो संतान के बाद में इनके व्यय बहुत ज्यादा हो जाते हैं, आय बिल्कुल कम हो जाती है इनकी। कुल मिलाकर के ये बैलेंस खराब हो जाता है। वृद्धावस्था में अपने पिता को प्रताड़ित करने वाली ये संतान जरूर यहां पर साबित होती है। और अपने माता-पिता को छोड़ करके विदेश में बस जाना, ऐसे आमतौर पर हम केसेस देखते रहते हैं। तो ये परिस्थितियां यहां पर निर्मित करता है। अब दोनों परिस्थितियों पर हमने चर्चा कर ली है। तो पहली जो परिस्थिति थी जिसमें कि योग कारक ग्रहों की स्थितियां थी, भाग्योदय कारक संतान, शीघ्र संतान, यदि उनमें से किसी ग्रह की आपको दशा चल रही है तो आपको चाहिए कि आप उसके मंत्र जाप करें, नियमित रूप से करें। और यदि ऐसे मारक ग्रहों की आपको दशा चल रही है तो आपको क्या चाहिए कि आप उससे संबंधित जो दान है वो आपको करने अवश्य चाहिए। शीघ्र संतान भी आपको प्राप्त होगी और संतान यदि गलत रास्ते पर चल भी पड़ी है तो वो भी सही रास्ते पर आ जाएगी। चमत्कारिक, अनुभविक, ये सारे के सारे प्रयोग निश्चित तौर पर होते हैं। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही, और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।